हाँ जी, जय हिंद, क्या हाल है आप सबके। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Indian Navy के Physical Fitness Test के बारे में। इस बार थोड़ा सा सिनेरियो बदल गया है। दस हज़ार बच्चे जो कि रिटर्न देंगे उसी दिन, same day, this is very important, same day वो Physical Fitness Test भी देंगे। ठीक है, पहले क्या होता था कि भाई साहब पहले कुछ बहुत सारे बच्चे पहले फॉर्म भरते थे, फिर उनका रिजल्ट आता था, मेरिट आती थी, उसके बेसिस पे Physical होते थे, उसके बाद मेडिकल होते थे, एंड then जाके फाइनल फाइनल मेरिट आती थी, है ना, ये होता था। इस बार सिनेरियो क्या कर दिया भाई साहब, फॉर्म भरो सब, फिर दस हज़ार बच्चे हम सेलेक्ट कर लेंगे, जिनका हम मेडिक जिनका हम PFT भी साथ साथ ही ले लेंगे, उन दोनों जिन जिनका वो दोनों क्लियर होगा उनको भाई साहब मेडिकल के लिए बुला लेंगे, जिनका मेडिकल भी क्लियर हो जाएगा, खत्म मामला। ठीक है, हाँ जी, तो बहुत बच्चों के चांस चला जाएगा, बट वही बात है ना, फॉर्म तो हर कोई भरेगा। तो Physical Fitness के बारे में बात कर लेते हैं, क्या क्या कंडीशंस होती है, क्या क्या आपको परफॉर्म करना होता है। Because अगर आपको आपके मार्क्स अच्छे खासे हैं, आपको पता है एग्जाम आप दे रहे हो, तो आपको थोड़ा फिजिकली फिट रहना पड़ेगा, और आपको because ये सब चीज़ आपको करनी पड़ेंगी। जैसे कि तीन तीन चीज़ें होती हैं। वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर यानी सोलह सौ मीटर आपको सात मिनट में कवर करने हैं। देखो बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, सात मिनट में सोलह सौ मीटर बहुत ईजी होता है। जो एसएससी के आप पता है ना, कांस्टेबल वाला तो शायद छः मिनट में होता है, और एसआई वाला जो होता है, जो एसएससी एसएससी एग्जाम होता है उसमें साढ़े छः मिनट होता है। सात मिनट इज कंफर्टेबली आप कर सकते हो। बस इसके लिए क्या चाहिए, रेगुलर आप प्रैक्टिस में रहो। मेरे हिसाब से रोज एक घंटा अगर आप दौड़ रहे हो कंटिन्यूसली, एक महीने तक दौड़ रहे हो, थोड़ा सा बॉडी मतलब बीएमआई इंडेक्स ठीक है, तो चीज़ें हो जाएंगी, मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है। बस रेगुलर प्रैक्टिस चाहिए, उस दिन जाके करोगे सीधा तो दिक्कत हो जाएगी, ज़्यादा हल्के में ले लोगे तो जरूर धोखा खा जाओगे, वैसे इतना मुश्किल नहीं है। इसके अलावा दस पुशअप्स, भाई ये दस पुशअप आपको रोज, ये तो मुझे लगता है वैसे ही कर लेता होगा जो बच्चा। देखो नॉर्मली जो बच्चा होता है किसान का बेटा ज़्यादा होता है ना, जो इन चीज़ों को अप्लाई ज़्यादा कर रहा होता है। मैं हरियाणा राजस्थान की बात कर रहा हूँ, जहाँ से बहुत बच्चा बिलोंग करता है, इस एंट्री के लिए बहुत एक्साइटेड रहता है, तो उनकी एक्सरसाइजेस पहले ही होती रहती है। बस कुछ नहीं होता, रोज जो आपका स्केड्यूल होता है ना उसमें रनिंग, पुशअप एंड ये स्क्वाट्स ऐड कर लो। मेरे हिसाब से कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको ये मतलब इसमें डिस्क्वालीफाई कर सकती है। बस अगर आप अंडर कॉन्फिडेंट हो गए, आप घबरा गए, आपने रेगुलर प्रैक्टिस नहीं करी तो ज़रूर दिक्कत हो जाएगी, वरना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। मतलब सबसे इजी पोर्शन ही इसका Physical Fitness Test बोला जाता है, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है भाई, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। इस बार दस हज़ार बच्चों वाला सीन है, दस के दस हज़ार बच्चे देंगे एंड उनमें से फाइनल मेरिट बनेगी। मेरे हिसाब से जहां तक मुझे ध्यान आ रहा है, AA के लिए वो छह सौ बंदों को बुलाएंगे, उसमें से पाँच सौ की मेरिट लिस्ट बनेगी। मतलब समझ रहे हो, दस हज़ार बच्चे पेपर देंगे, उसके बाद भी तो एक निकालेंगे ना मेडिकल कितना कराएंगे। तो मेडिकल मुझे याद आ रहा है पाँच सौ वाली वैकेंसी के लिए छह सौ और दो हज़ार के लिए ढाई हज़ार मुझे याद आ रहा है। ठीक है, तो ढाई हज़ार बच्चों का मेडिकल कराएंगे और उसमें से फिर फाइनल मेरिट निकाल देंगे, ठीक है। दस हज़ार बच्चे पेपर देंगे और फिर ढाई हज़ार प्लस छः सौ इकतीस सौ का मेडिकल कराएंगे और पच्चीस सौ की नौकरी देंगे। ये सिनेरियो मुझे समझ में आ रहा है अभी तक। तो अगर आपको पेपर देना है तो ये चीजें रेगुलर प्रैक्टिस में ले आओ। Running, squats and pushups, quite easy, not at all a difficult task. मुझे पूरा यकीन है आप अच्छे से परफॉर्म करोगे इसको, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। तो बस ठीक है, तो भाई साहब best of luck for this. मिलते हैं आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपनी सेहत का ध्यान रखें, अपनी फैमिली का सेहत का ध्यान रखें, ठीक है। जय हिंद, जय भारत।